आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
If the current in a heater, ठीक है, एक हीटर में अगर करंट हमारा क्या हो रहा है, इंक्रीज कर जा रहा है टेन परसेंट से, तो हमारा परसेंटेज चेंज क्या होगा पावर कंजप्शन में, ठीक है। तो पहले तो basic फार्मूला जान लेते हैं कि पावर इक्वल्स टू जो होता है हमारा, ठीक है, पावर इक्वल्स टू क्या होता है, वो होता है V V square by R, या फिर हम लोग बोल सकते हैं आई स्क्वायर आर, ठीक है। क्योंकि ना हम लोग का, क्योंकि हम लोग को दिया हुआ है कि करंट में इंक्रीमेंट हो रही है टेन परसेंट की, इसलिए हम लोग सिर्फ ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे आई स्क्वायर आर वाली, ठीक है। तो पावर जो हो जाएगा मेरा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आई स्क्वायर आर, ठीक है। या फिर बोल सकते हैं कि ना P is directly proportional to I square, ठीक है। तो ना हम लोग देख सकते हैं पहली बात कि ना नया पावर, जैसे ये मेरा ओल्ड पावर है, ठीक है, अगर ना जब दस परसेंट इंक्रीमेंट नहीं हुआ था तब मेरा वैल्यू पी था, लेकिन ना अब न्यू पी जो होगा मेरा, ठीक है, न्यू जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा मेरा, ये यहाँ पे देख सकते हैं कि ना आर तो मेरा कांस्टेंट है, ठीक है, और आई में कितना इंक्रीमेंट हुआ है वो टेन परसेंट का, तो यहाँ पे आई, आई न्यू का स्क्वायर, ठीक है, आई न्यू का स्क्वायर, और आई न्यू कितना होगा हमारा, आई न्यू जो होगा हमारा, हम लोग देख सकते हैं कि ना वन पॉइंट वन पॉइंट कितना परसेंट इंक्रीमेंट है, वो टेन परसेंट का, तो one point one I naught हो जाएगा, ठीक है, one point one I naught हो जाएगा। तो इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा आर, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे तो one point one I naught का स्क्वायर, ठीक है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी one point two one I naught का स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। ये हम लोग देख सकते हैं ये मेरा क्या आ गया, नया पी आ गया, मतलब पी न्यू नया पावर आ गया, और ओल्ड पावर जो था मेरा, जिसको हम लोग पी नॉट बोल रहे हैं, वो मेरा कितना था, आई नॉट का स्क्वायर इंटू आर था, ठीक है। हमें बोल रहा है कि percentage change in power consuption कितना हो गया, तो ठीक है, तो वही निकालना है हमें परसेंटेज चेंज। तो हम लोग क्या लिखेंगे, P new, P new minus P naught divided by P naught equals to कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा one point two one minus one, bracket में ले लिए हैं I naught square I naught square, R को कॉमन निकाल लिए, ठीक है, डिवाइडेड बाई, अब पी नॉट की वैल्यू कितनी है, पी नॉट की वैल्यू है I naught square into R, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं कि ना ये वाला टर्म, ये पूरा टर्म मेरा I naught square by R और I naught square by R, I naught square R cancel out हो जाएगा, और ये क्या बचेगा मेरा, ये आ जाएगा पॉइंट टू वन, ठीक है, पॉइंट टू वन। तो अगर हम परसेंटेज देखें, इसका परसेंटेज देखें तो कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देंगे, ठीक है, तो ये कितना आ गया ट्वेंटी वन परसेंट। तो जो पावर में जो इंक्रीमेंट होगा हमारा, ठीक है, पावर में जो इंक्रीमेंट होगा वो कितना परसेंट का होगा, ट्वेंटी वन परसेंट का। तो ऑप्शन हमारा, ऑप्शन इस क्वेश्चन में बी जो ऑप्शन है हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।